नमस्कार दोस्तों मेरा नमासीश कुमार विस्रा है आज की इस वीडियो सेसन में मैं आपको टोटल जो 9 टैप के आपरेटर होते हैं सी प्रोग्रामी में सभी के प्रोग्राम में आपको step by step रन कराके दिखाऊंगा simply आपको step by step देखना है ध्यान से और आपको कहीं भी problem नहीं जाएगी ठीक है तो आप देखिए मैं arithmetic operator से start करूंगा और special operator तक के जितने programs हैं सबको एक एक करके clear करता चलूंगा एक ही वीडियो में तो आपको simply देखना है तो simply start करेंगे turbo c++ id और वहाँ file में जाएंगे तो पहला हमारा जो topic है वो है arithmetic operator तो arithmetic operator के जितने operators हैं जो like plus minus multiplication division and modulus सभी के program एक ही program में लिखेंगे उसके बाद relational operator उसके बाद आपका आजायाएगा conditional logical में भी सारे operator एक ही program में हम में इन फेक ही वीडियो में आपको करके दिखाएंगे तो simply आपको यहाँ जूड़े रहना है तो सबसे पहले मैं start करने जा रहा हूं arithmetic operator तो यह simply आप header file लगाएंगे जो mandatory होती है यह कोनियों header file आपकी जो है यह optional है आप चाहो तो यह बस लगा के भी काम करा सकते हो ठीक है उसके बाद आप यहाँ int main main function को कुछ न कुछ return करवाना तो आप int main लिखो और यहाँ simply int a, b and c अगर आपको अलग-अलग add कराना है तो यहाँ simply आप number दे सकतो हो यह की वैलू 12, b की वैलू 3 then c equal to a plus b इन आप यहाँ print करा सकते हो printf function के through printf यहाँ add कर रहे है तो यहाँ message में हम addition डाल सकते हैं अगर आप कुछ भी डालो addition कि जगे अपना नाम भी डालो कोई फरक पड़ने वाला नहीं है तो यहाँ परसेंडी लगाना mandatory हो जाता क्योंकि आप integer time उपर declare कि है ठीक है उसके बाद a और b की वैलू कहां जा रहे है तो यहाँ simply हम c लिख देंगे then उसके बाद थंसं को close करेंगे उसके बाद हम नया इसी में कर दे रहे हैं subtraction a-b जैसे यहां print कराएंगे print app subtraction तो यहां subtract बस हम लिखे दे रहे हैं उसके बाद आपको simply परसेंडी लिख देना है then उसके बाद c क्योंकि a-b की वैलू कहां assign हो रहे हैं c में उसके बाद c equal to a multiply b यहां भी आप simply नीचे print अब कर दोगे तो यहां जाएगा multiplication तो multiply simply हम लिख दे रहे हैं बहुत ज्यादा हो जाएगा परसेंडी दबल कोट c then उसके बाद आपको simply c equal to a divided by b then print tab division equal to person d then c के बाद आपको simply modulus पर फार्म कराना a modulus b then print tab not dulaf equal to person d then c के बाद आपको simply क्या करना है get c h get c h then उसके बाद return जीरो क्योंकि हम main function को कुछ में कुछ written करवाएंगे integer है कि उसके बाद हम close कर देंगे आप देखी इसको save कर देंगे तो मैं save कर रहा हूं arithmetic arithmetic क्योंकि यह arithmetic operator के प्रोग्राम है सारे फिंबल्स arithmetic डॉट फी इसके बाद compile करेंगे अल्ट अपनाई फे तो जीरो एरर है और करेंगे तो यह आउट्पुट आपको देखने को मिल रहा है डिफन फिप्टी ने सब्ट्रेक्शन नाइन मुल्टिप्लाई थाटी इसके डिविजिन फॉर है मॉडल जीरो है मितलब safe का कुछ भी नहीं बस रहा ठीक है अब अगर यहां हम वैलू चेंज कर दे रहे हैं ठ अभी की वैलू तो यहां simply slash n लगा दो जब आप slash n लगा देंगे तो सारे जो addition, subtraction, multiplication का output है वो new line में आएगा तो simply आप यहां लगा दोगे then उसके बाद आप save compile करोगे no error and run करोगे तो यह output आगया, addition 17 आया, subtraction 7 आया, multiply 60 आया, division 2 आया, modulus 2 आया तो आप कुछ student का यह रहाया, यह output point में क्यों नहीं आया, point में इफिल ही नहीं आया, क्योंकि यहां int data type लिए हो तिक है, तो अगर integer रहेगा तो total आपको integer value ही मिलेंगी, float value means point वाली value नहीं मिलेंगी, तो यह था आपका arithmetic operator का program, आप देखिए मैं अगला जो program बनाने जा रहा टिक है, तो simply new में click के, आप relational operator के program हम देख लेते हैं, तो यहां आप simply वही चीज़ लिखो के hash include, htdio.h, then hash include, htdio.h, then hash include, htdio.h, then int main, int a, v, a equal to 10, equal to 4, then यहां simply आपको print करा देना है, arithmetic operator के जितने program है, तो यहां सबसे पहले हम greater than को print करा रहे, ठीक है, तो आप message में कुछ भी ले सकते हो, हम यहां a greater than b, ले रहे है message में equal to percent, d, then a greater than b, इसके बाद हम next print अप करवाएंगे, यहां तो आप इसी को copy कर दो, copy के लिए यहां shortcut की हम पताय दे रहे हैं, copy के लिए जो shortcut की है, control और insert है, और paste के लिए क्या shift insert है, तो आप इसको पहले select करोगे, तो copy के लिए क्या है, control और insert, and paste के लिए क्या है, shift or insert, तो आप जितने line में paste करोगे, उतने line में यह paste होता जाएगा, ठीक है, तो simply आपको सारे relational operator के program line by line paste कर देना, तो मैं beginners के लिए यही करूँगा कि आप type करिए, आपके पास परियाप्र मात्रा में time होता है, आपको copy paste अभी नहीं करना, ठीक है, इसके बाद आप यहां simply symbol change कर देंगे, तो यहां next जो हम कर रहे हैं, यह greater than equal to का program बनाएंगे, तो यहां equal to लगा देंगे, और यहां भी हम क्या करेंगे, इक्वल टू लगा देंगे, आप इसको less than बना देंगे, तो इसको भी हम क्या कर देंगे, less than कर देंगे, इसके बाद इसको भी क्या कर देंगे, less than, equal to, और इधार भी क्या कर देंगे, less than, equal to, दें, equal to, यह सिंबल का इक्वल टू होते हैं और नाट एक्वल टू, यहां भी शिंपली, नाट एक्वल टू और इधार, एक्वल टू, दें असके बाद, हम यहां कर देंगे, get ch, और यहां return, 0, और यह, यहां clr, fcr लगा दोगे, clr, fcr function, then यहां आप flashn, ताकि आपको नहे लाइन में आउटपुट दिखे, slash m, slash m, slash m, slash m, तो आपको अब जितने output दिखेंगे, new line में दिखेंगे, अब a greater देंगे, देखेंगे, a की value क्या है, 10 है, और b की value क्या है, 4 है, तो a बड़ा है इसे, yes, तो यहां ध्यान देने, आपको अगर condition true है, तो one आएगा, अगर condition false होती है, तो zero आएगा, यहां भी क्या आएगा, one क्योंकि यह बराबर तो नहीं है, लेकिन बड़ा है, तो यहां भी क्या आएगा, one आएगा, ठीके, तो इसको हम comment में डाल जिएते हैं, है symbol की जाएगा हम, यह double flash को यहां single line comment बोलते हैं, c programming में, तो आप double flash कर दोगे, तो comment में आजाएगा, यहां error के chances नहीं होगे, ठीके, उसके बाद, a चोटा है भी से नहीं है, तो condition क्या है, फाल्स है, तो यहां क्या आएगा, a और a रिलेशनल से कर दोगे, आप कुछ भी नाब दे सकते हो, तो में यहां relational operator के सारे प्रोग्राम सारे फिंबल यूज किये हैं हम तो वहां हम relational.fee का प्रोग्राम इसलिए .fee extension देजी है अब compile करेंगे तो zero error है और run करेंगे तो यह output आ गया देखिए जैसे हम आपको दिखाए थे पहले वाले में one आ रहा है दिफरे वाले जीरो चौते वाले जीरो पांचमे वाले जीरो नेस्ट वण तो यह था total relational operator के प्रोग्राम एक बार और अगर आपको आपट देखना है तो देख लिजिए तो यह output आ गया है तो यह था relational operator का प्रोग्राम अब ऐसे ही आपको आगे बताए जाएंगे logical के program conditional operator के program एंड जितने और remaining operator हैं सभी के program तो अभी इस session में हम बता रहे हैं तो कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा arithmetic and relational operator के program तो आज के इस वीडियो में इतना ही आगे के lecture में continue करूँगा धन्यवाद